ओम शांति। आज 4 अगस्त 2022 है। विशेष आत्मा बनने की क्या विधि है, क्या करें जिससे हम बहुत सहज रीति से विशेष आत्मा बन जाए, जानते हैं आज के Slogan द्वारा। विशेष आत्मा बनना है तो विशेषता को ही देखो और विशेषता का ही वर्णन करो। जब हम कभी अगरबत्ती जलाते हैं या किसी प्रकार की खुशबू हम फैलाते हैं तो क्या होता है, वो खुशबू हवाओं में फैल जाता है, हवाएं महकने लग जाती है और उस महकते हुए हवाओं के कारण से हम अस्थायी रूप से ही सही मन प्रसन्न हो जाता है, वातावरण बदल जाता है और मन में एक हल्कापन सा महसूस होता है। तो ये है स्थूल अगरबत्ती का कमाल। तो सूक्ष्म अगरबत्ती क्या है? सूक्ष्म अगरबत्ती कौन से कमाल करता है? सूक्ष्म अगरबत्ती है विशेषता देखना और विशेषता का वर्णन करना। जब हम किसी आत्मा की विशेषता को देखते हैं और उसका वर्णन करते हैं तो खुशबू की तरह वो विशेषता हवाओं को भी महकाने लगते हैं और उस हवाओं को महकाने के साथ-साथ जो लोग उस आसपास में उस हवाओं के अंदर आते हैं तो लोगों का मन प्रसन्न हो जाता है, स्वयं का भी मन स्थायी रूप से प्रसन्न हो जाता है। क्यों? क्योंकि जिस तरह से संग का रंग कहा जाता है उसी तरह से खुशबू का भी एक रंग होता है। जैसे कोई कोई खुशबू में जब हम खुशबू डालते हैं तो वो खुशबू इतना स्थायी रीति से हमारे अंग में या हमारे कपड़े में लग जाते हैं जो धोने के बाद भी, मिटाने के बाद भी वो खुशबू सदा स्थायी रूप से रह जाता है। इसी प्रकार से विशेषता को देखना, विशेषता को वर्णन करना, ये खुशबू न केवल वातावरण को श्रेष्ठ बनाता परंतु हमारे मन के अंदर को भी विशेष बना देता है। हमारे मन इतना विशेष बन जाता है कि जैसे मान लो विशेषता का वो चादर मन ने ओढ़ लिया हो, अर्थात वो विशेषता स्वयं मन ही बन जाता है, मन का रूप विशेषता का बन जाता है। तो इसीलिए हमें सदा ही विशेषता को देखना है, विशेषता का वर्णन करना है।
इसका पूरा अटेंशन हमें रखना होगा कि किसी के अवगुणों को देखते हुए, जानते हुए भी ना उसे देखे ना वर्णन करे, क्योंकि जिस तरह से विशेषता को देख करके वर्णन करके विशेष आत्मा बन जाते हैं, वही सेम प्रोसीजर अवगुणों को देख करके अवगुणों को वर्णन करके होता है। अर्थात यदि हम अवगुणों को देखेंगे, उसका वर्णन करेंगे तो हमारे अंदर भी अवगुण आ जाएगा। तो इसीलिए सदा इस बात का टेंशन रखना है, विशेषता देखे और विशेषता को ही वर्णन करना है। ओम शांति।